Hello everyone, welcome to my channel. क्या आप डेली डेली की हरी सब्जियाँ खा के बोर हो चुके हैं? ऑफ कोर्स हो गए होंगे, मैं भी हो चुकी हूँ। तो चलिए हम थोड़ी सी अपने रूटीन में चेंजेस लाते हैं और आज besan ki sabji बनाते हैं जो खाना बेहद ही अच्छा लगता है सभी को। तो सबसे पहले हम एक बाउल में चार टेबल स्पून जो है वो besan ऐड कर लेंगे। besan की क्वांटिटी आप अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। मैंने जो यहाँ पे बनाया है वो चार लोगों के लिए बनाया है। तो हमने यहाँ पे चार टेबल स्पून जो है वो besan ऐड कर लिया है। उसके बाद हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। तो हाफ टेबल स्पून हल्दी powder and one tablespoon red chilli powder. उसके बाद तकरीबन हाफ टेबल स्पून जो हम यहाँ पे कोरिएंडर पाउडर ऐड करेंगे। और उसके बाद हम जो है बिल्कुल हाफ टी स्पून जीरा पाउडर एंड गरम मसाला ऐड करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे जो है वन टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे। इन सब में हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और उसके बाद हमें इसे इस बैटर को धीरे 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 एक अच्छा सा फाइन सा स्मूथ पेस्ट बनाना है। तो इसमें हम पानी जो है एक ही बार में नहीं ऐड करेंगे, इसमें हमें धीरे धीरे ऐड करना है। लम्स ख़त्म होने तक इसे हमें अच्छे से चलाना है। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे जो है थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ। इसे चलिए हम अच्छे से मिलाते रहेंगे तब तक जब तक कि सारे लम्ब्स जो हैं वो ख़त्म ना हो जाए। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे। उसके बाद जो है ये अच्छा से एक स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। चलिए हम थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं। तो आप देख सकते हैं लम्ब्स फ्री ये एक पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। तो अब इसे जो है हमें वो पकाना है। तो चलिए सबसे पहले हम कढ़ाई को जो है वो गर्म कर लेते हैं और कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम उसमें जो है मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे और उसमें हम थोड़ा सा एक पिंच हींग ऐड करेंगे। जनरली क्या होता है ना कि besan से बहुत लोगों को एसिडिटी होने लगती है, तो उस एसिडिटी से बचने के लिए आप या तो यहाँ पे हींग ऐड कर दें या फिर आप यहाँ पे अजवाइन ऐड कर दें। और जब हम ये बैटर डालेंगे तेल में, ध्यान रहे आप जो है फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें और थोड़ा सा आप जो है अब डिस्टेंस मेंटेन कर ले, अदरवाइज छींटे पड़ने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं और फिर आपके हाथ जल जाएंगे। तो हमें इसे लो फ्लेम पे अच्छे से चलाते रहना है। आप देख सकते हैं इसे छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, अदरवाइज़ उसमें जो है वो लम्स पड़ने लग जाएंगे। इसे इसे पकने तक, थोड़ा सा गाढ़ा होने तक आप देख सकते हैं ये अच्छे से इसका कंसिस्टेंसी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। तो हमें इसे चलाते रहना है और अब ये अच्छे से हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप साइड से जितने भी besan लगे हैं वो अच्छे से स्क्रैच कर ले, besan बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होने चाहिए। तो आप अच्छे से स्क्रैच कर लें और स्क्रैच करने के बाद इसको एक जगह इकट्ठा कर लें।
फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे इस टाइम। तो आप देख सकते हैं मैंने जो है इसे कर लिया अच्छे से स्क्रैच। और हम एक क्या करेंगे, एक प्लेट पे पहले हम ऑयल से ग्रीसिंग कर देंगे। उसे ग्रीस करने के बाद हम इस बैटर को जो है वो एक थाली में या प्लेट में हम अच्छे से इसे रख लेंगे। आप चाहे तो किसी कंटेनर में भी डाल सकते हैं, बट ध्यान रहे कंटेनर जो है वो ज़्यादा प्लास्टिक वाला नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ फिर वो मेल्ट कर जाएगा ना, क्योंकि ये गर्म है। और इसे आप पहले तो आप एक स्पैटुला से ही अच्छे से करें, फिर आप हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लें, क्योंकि अगर ऑयल से हाथ ग्रीस हो जाएगा तो फिर besan जो आपके हाथ में चिपकेगा नहीं। और इसे एक स्मूथ कर ले ऊपर से, जिससे कि वो दिखने में थोड़ा अच्छा लगे। तो आप इसे साइड से भी एक अच्छा सा शेप दे दें और बिल्कुल स्मूथ कर लें। जैसा मैंने पहले ही कहा है, इससे वो दिखने में थोड़ा अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ पे तो स्मूथ कर लिया है। अगर आपको बहुत जल्दबाजी है तो आप इसे पंखे के नीचे जो है वो रख दें, ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तकरीबन आपको 20 से 25 मिनट में ये सेट हो जाएगा। तो चलिए अब जो है हम इसकी ग्रेवी की ओर चलते हैं। तो इसमें हम डालेंगे फिर से दो से तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल, उसमें जाएगा वन टीस्पून जीरा। जीरा जैसे ही ब्राउन हो जाएगा तो फिर हम उसमें ऐड करेंगे दो सूखी, दो छोटी इलायची, उस लौंग और काली मिर्च ऐड करेंगे, दो से तीन लौंग काली मिर्च। और हम यहाँ पे ऐड करेंगे तीन जो है मीडियम साइज़ अनियन लेंगे, जिसे हम जैसा चाहे वैसा कट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद 10 से 15 हम यहाँ पे ऐड करेंगे लहसुन। इन सबको हम थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। ब्राउन जैसे ही प्याज हो जाएगा तो फिर हम इसमें बाकी के जो टमाटर वगैरह ऐड करना है वो हम ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से ब्राउन हो चुका था। तो हमने यहाँ पे दो स्मॉल साइज़ टमाटर को ऐड किया है कट करके। अब उसके बाद हम डालेंगे नमक। नमक इसलिए क्योंकि इससे जो है प्याज और टमाटर अच्छे से पक जाएगा। और इसे हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। अगेन इसे हमें अच्छे से पकाना है, इसीलिए आप चाहे तो पानी स्किप भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो इसे हम अच्छे से पकाने के बाद इसे हमें थोड़ी देर के लिए कवर करके रख देना है पाँच मिनट के लिए। तो जैसे ही पाँच मिनट होगा हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। पानी बिल्कुल ख़त्म ही हो चुका है इसका। हम इस टाइम कर देंगे फ्लेम को ऑफ और प्याज टमाटर को हम ठंडा होने देंगे। तो यहाँ से 20 से 25 मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं ये बैटर जो है बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है। तो सेट होने के बाद हम जो इसे कट कर लेंगे, जैसे आपको मन हो हम वैसे कट करेंगे, आपको कतली का जैसा साइज़ पसंद हो। तो इसे हम कट कर लेंगे अच्छे से। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छे से सेट हुआ है।
तो आप देख सकते हैं थाली में इसका बैटर बिल्कुल भी नहीं लगा हुआ है और ये काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है और कतली को हमने अच्छे से कट भी कर लिया है। अब हम इसे फिर से जो है मस्टर्ड ऑयल में ही फ्राई करेंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, ज़्यादा लो नहीं रखना है और ज़्यादा हाई भी नहीं रखना है और इसे हम टर्न करते रहेंगे जिससे ये दोनों साइड से जो है काफ़ी अच्छे से हो जाए। हम बीच बीच में इसे एक बार टर्न करते रहेंगे। आप जैसा कि देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे इसे फ्लफ़ी बनाने के लिए कोई बेकिंग सोडा ऐड नहीं किया था, फिर भी आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा फ्लफ़ी बना है। इसके स्किन जो अंदर से पूरा फूल चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना है, है ना, उतना ही सॉफ्ट भी है। तो हम मसाले को जो है हमने निकाल लिया था क्योंकि उसे हमें पेस्ट बनाना है। पेस्ट बन चुका है तो हम इसी ऑयल में जो है फिर से जीरा ऐड करेंगे। उसके बाद हम दो सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता ऐड करेंगे। ये सब जैसे ही थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो हमने जो मसाला तैयार करके रखा था ग्राइंड करके हम वो इसमें ऐड कर देंगे। तो मसाला हम इसमें करेंगे ऐड, फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। अब जाएगा इसमें हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और यहाँ पे वन टेबल स्पून जो है रेड चिली पाउडर जाएगा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कोरिएंडर पाउडर वन टेबल स्पून। मैंने पहले ही मेंशन कर दिया है कि रेड चिली पाउडर जो मैंने यहाँ पे ऐड किया है ना वो बिल्कुल भी तीखा नहीं है, तो आप इसलिए अगर आपके घर में तीखा वाला है तो आप कम ऐड करें। उसके बाद मैंने वहाँ पे ऐड किया था वन टेबल स्पून चिकन मसाला। चिकन मसाला से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। मसाला आप देख सकते हैं बहुत हद तक भुन चुका है, उसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी, जिससे इसका जो फ्रेगरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। हम बिल्कुल इस टाइम फ्लेम रखेंगे मीडियम और मीडियम फ्लेम पे हमें इसे चलाते रहना है। साइड से जितने भी मसाले हैं उसे हम स्क्रैच करते हुए इस बीच में डाल देंगे। और हमने जिस इसमें बाउल में रखा था मसाला उसी में हम डालेंगे पानी, जिससे कि सारे मसाले जो हैं पानी में अच्छे से मिल जाए और उस पानी को हम ऐड कर देंगे इसमें, क्योंकि मसाला जो काफ़ी अच्छे से भून चुका था। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन बड़े वाले ग्लास से एक ग्लास जो है वो पानी ऐड किया है। तो इस बार इसको जो हम एक बार अच्छे से चलाते रहेंगे, साइड से सारे मसाले को स्क्रैच करके इसमें मिला देंगे। और इसमें जैसे ही एक अच्छा सा बॉयल आ जाएगा तो फिर हम इसमें जो हमने besan की कतली बना के रखी है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे मुझे जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी कम लग रही थी, क्योंकि besan जो है वो पानी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। तो शायद जब हम इसमें डालेंगे besan की कतली तो फिर इसका ग्रेवी थोड़ी सी जो है वो गाढ़ी हो जाएगी। तो इसीलिए हमने यहाँ पे पानी एक चम्मच, एक ग्लास एक्स्ट्रा ऐड किया। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे वन टेबल स्पून नमक और वन टीस्पून हम यहाँ पे डालेंगे गरम मसाला। तो इन सबको मिलाने के बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से बॉईल हो रहा है। तो जैसे अब ये बॉईल हो रहा है तो हम इसमें सारे पीसेस को वन बाय वन करके इसमें ऐड कर देंगे।
तो हमने सारे पीसेस को जो है वो इसमें ऐड कर दिया है। इसमें ऐड करने के बाद अब इसे जो है हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे बिना कवर किए इसे हमें पकाना है। जैसे कि इसमें अच्छा सा बॉयल आ जाएगा तो हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से बॉयल हो रहा है। साइड से तेल जो है वो अच्छे से उज आउट हो रहा है। तो ये ऑलमोस्ट जो है वो बनके तैयार हो चुकी है। अब इसे हम करेंगे सर्व। तो आप देख सकते हैं ये जो besan ki sabji है वो काफ़ी सही से बन चुका है। इसकी ग्रेवी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो ये besan की katli वाली सब्ज़ी बनके तैयार है। आप ज़रूर इसे ट्राई करें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching. Please like, share and subscribe. Have a nice day.